अनित्य दृश्येषु विविच्य नित्यम तस्मिन् समाधत्त इह स्म लीलया। विवेक वैराग्य <clears throat> विशुद्ध चित्तं यह सौ विवेकी तमहं नमामि। नमस्कार। आज स्वामी विवेकानंद महाराज के जन्मतिथि पर आप सभी का स्वागत करते हैं इस प्रोग्राम में। दोपहर में <clears throat> अनुष्ठान धर्म सभा का शुरू हुआ है उद्बोधन संगीत के माध्यम से। <clears throat> मेरे पहले आए हुए वक्ता ने स्वामी जी के बारे में बताया है, उनके जीवन का अनुध्यान किया है। विषय ही था स्वामी जी महाराज के <clears throat> जीवन और वाणी। और आज मैं स्वामी जी के जो बानी है, जो उन्होंने कहा है, विश्व के सभी वासी मतलब जो रह रहे हैं सबके लिए विश्व में, विश्व के लिए एक उद्देश्य करके कहा है। आज उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। हम स्वामी जी के इस वाणी को कथामृत भी कह सकते हैं, क्योंकि कथामृत अर्थात सिर्फ़ भगवान श्री रामकृष्ण के श्री माँ द्वारा रचित वो किताब नहीं, वो ग्रंथ नहीं, किताब बोलने से उसका मान छोटा हो जाएगा, ग्रंथ, वो ग्रंथ नहीं, कथामृत अर्थात कथा प्लस अमृत। तो जो अमृतमयी कथा है जिससे सुनने मात्र ही हम लोगों के जीवन में मंगल होगा, और अगर हम उसे कार्य में परिवर्तित करें और भी मंगल होगा, और भी फ्रूटफुल होगा। तो वही हम आज सुनेंगे। स्वामी जी क्या कहे हैं इस दुनिया के लिए। उन्होंने कहा है कि what a little work has done by me has not been from any inherited power that resides in me. उन्होंने कहा है कि जो कार्य मैंने किया है वो मेरे पूर्वजों के जो इनहेरिटेंट पावर थे, मतलब जो रीति है परिवार का, वो उसके कारण नहीं है। वो मुझ, मैंने उसको बचपन से ही उसको उस पाथ में चलकर बचपन से ही मैंने उसको डेवलप किया है। <clears throat> उन्होंने कहा है blessings that have followed my path in the West from this our very beloved, most scared dear motherland. Some good has uh, uh, some some good has uh, been done, no doubt, in the West, but especially to myself. For what before was the result of emotional nature, perhaps gained the uh, certainty of conviction and attained the power of and strength of demonstration. <clears throat> तो हम देखते हैं कि बार बार स्वामी जी ये कहे हैं कि हम लोगों को इस देश को स्वामी जी बहुत प्रशंसा किया भारतवर्ष को, पर परंतु उन्होंने कहा है <clears throat> कि हम ये जादू विद्या इत्यादि में बहुत एनक्रॉस्ड हो चुके हैं। हम उसी में रहते हैं। कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो हम उसी के पास वो जादू या जो कुसंस्कार है वही में चले जाते हैं। परंतु स्वामी जी कह रहे हैं कि ये हम लोगों के अंदर जो पावर है, जो इन्फिनिट पावर है, वो उसको बहुत बिठा दे रहा है। हम लोगों के अंदर एक क्षमता है। हम लोगों के अंदर ये पूरी इस दुनिया को जीतने की शक्ति है, जो हम लोगों में ही है और हम भूल चुके हैं। स्वामी जी कह रहे हैं उसको जगाने की ज़रूरत है। स्वामी जी कह रहे हैं कि ये स्वामी जी के अंदर ग्रेट लीडर है फ्रॉम दी चाइल्डहुड हम देख सकते हैं। जो बचपन के खेल खेलते थे स्वामी जी, वहाँ पर भी हम ये बहुत बार देख चुके हैं। स्वामी जी कह रहे हैं कि <clears throat> the great principle underlying all this wonderful infinite expansive view of man and the God and the world have produced in India. वो, वो तारीफ़ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो इन्फिनिट जो भगवान जो मनुष्य और भगवान के जो ये जो ये सब इस भारतवर्ष से ही आए हैं। तो कह रहे हैं कि भारत in India alone the man has not stood up to fight for a little tribal uh, little tribal god saying God is my God is true and yours not true. तो कह, कह रहे हैं कि <clears throat> and let us have a good fight over it. तो भारतवर्ष में हम देखे हैं ये मतलब स्वामी जी कह रहे हैं कि ऐसा कोई आदमी नहीं है जो ये खड़े होकर इस बात पर युद्ध किए है कि मेरा भगवान सच है, तुम्हारा भगवान सच नहीं है, और इस बात पर लड़ाई हुए है। सबके भीतर एक सम्मान था, उस बात पर भी स्वामी जी कह रहे हैं। कह रहे हैं कि it was only here that such ideas did not occur as fighting for little gods. This great underlying principle based upon the eternal nature of man. और <clears throat> और और ये कह रहे हैं कि above all what India has to give to the world is this. If we watch the growth and development of religion in different races, we shall find this, that each tribe at the beginning has its own god. If each tribes are allied to each other, these gods will have a generic name. For example, the Babylonian god had. When the Bab- uh, Babylonians were divided into many races, that generic name, uh, uh, just as Jewish races has different gods with common name. तो स्वामी जी <clears throat> स्वामी जी का ये कहना है कि इस मतलब विविध से कास्ट में ये बढ़ जाने से एक समाज का एक बहुत क्षति हो रहा है, क्षति हो रहा है। और विविध किताबों में किताबों में भी स्वामी विवेकानंद महाराज ने ये बताया, स्वामी जी ने बताया है कि एक जाति के पीछे उसका धर्म है। अगर वो धर्म ही नष्ट हो जाए तो वो संपूर्ण जाति का भी नाश हो जाता है। स्वामी जी कह रहे हैं कि ये भारतवर्ष से <clears throat> हमें ये सीखना चाहिए कि ये भगवान की ये जाति मतलब to divide in the name of God जाति के नाम पर ये भेद करना नहीं चाहिए। विभिन्न देश का उपा उदाहरण दे रहे हैं वे और कह रहे हैं कि इन लोगों ने भी मतलब भगवान धर्म के नाम पर भेद किया है, मतभेद किया है, जाति भेद किया है। इससे उन लोगों का ही, क्योंकि दोनों का प्रिंसिपल अलग है <clears throat> थॉट्स अलग है, और यही अलग थॉट्स एक युद्ध या कोई मतलब डिस्ट्रक्शन में परिवर्तित हुआ है। वो ये कह रहे हैं, और ये भी कह रहे हैं कि in India the same competing gods have been struggling with each other for the supremacy. But the great good fortune of this country and of the world was that there came out in the midst of the din, confused, a voice declared, Ekang Swadipra Bahuda Vadanti, that which exists in one, sages call it by various names. It is not the Shiva is the superior to Vishnu, not the Vishnu is very thing and Shiva is nothing, but it is the same one whom you call either Shiva or Vishnu or by a hundred others name. The different name, but it is the same one. Swami ji कह रहे हैं, एक सुंदर फ्रेज कह रहे हैं कि ये हम लोगों के मन में रहना चाहिए और ये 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 फ्रेज भी उठा था उस समय जो ये कह रहे हैं कि जो कह रहे हैं कि एकं स्वदिप्रा बहुधा वदंती। कह रहे हैं कि वो एक ही भगवान है, विविध नाम से है, तत्व एक ही है, वो शिवा है, विष्णु है, फॉर्म है या फॉर्मलेस है, कुछ नहीं मतलब सभी एक है, विविध नाम है, मूल वस्तु एक है, भगवान एक ही है। हम ठाकुर श्री रामकृष्ण के जीवन में भी देख सकते हैं, भगवान श्री रामकृष्ण का आविर्भाव क्यों हुआ था? वो इसी कारण हुआ था कि उन उनके पहले भी बहुत जन आ चुके थे, बहुत जन आए थे जो ये ये कहने के लिए आए थे कि इस जाति के मतभेद को बदलना चाहिए, भगवान एक ही है। परंतु उनके जो प्रभाव थे, उनके जो आ, बात थे, कुछ जन ने समझा था और अधिकतर हम देखे हैं कि अलग धर्म का निर्माण किया था। और वो लोग अपने अपने धर्म में आ, मानते थे एवं उसको प्रैक्टिस करते थे। पर फिर भगवान श्री रामकृष्ण का आविर्भाव क्यों हुआ? कि उस सभी धर्म के सभी समर्थक को ये बताने के लिए कि सब भगवान एक ही है। जो ये एक कंफ्यूजन क्रिएट हो गया था कंफ्यूजन क्रिएट हो गया था, वहाँ पर भगवान श्री रामकृष्ण का जन्म हुआ ताकि वो कंफ्यूजन दूर कर सके। ये बता सके कि वो फ़ेमस लाइन जत मत तत पथ। As many believe that many path so उस, उसके लिए भगवान का जन्म हुआ था। और वो लाइन वो लाइन कि जत मत तत पथ यही से आ रहा है कि एकं स्वदिप्रा बहुधा वदंती। वो दोनों का मतलब ही एक ही है। भगवान एक ही है, रास्ता अलग है। चाहे वो कोई हो, भगवान एक ही है। स्वामी जी कह रहे हैं कि अगर भारतवर्ष के इस इतिहास को पढ़ेंगे कि तो आप बहुत कम पाएँगे ये सब। क्योंकि कह रहे हैं कि the whole history has been repetition in massive language with tremendous power of that central doctrine. It is repeated in this land till it has entered in the blood of nation, till it began to tingle with every drop of blood that flowered in its vein. कह रहे हैं कि हम लोगों को ये जानना चाहिए और पढ़ना चाहिए, तब तक पढ़ना चाहिए जब तक हमारे रग रग तक ये वाकिफ ना हो जाए। वो कह रहा है कि herein is the <clears throat> explanation of the most remarkable phenomenon that is witnessed on here. All the various sects apparently hopelessly contradictory, yet living in such harmony. You may be a dualist, may be a, I may be a, mo- a monist. You may believe that you are the eternal servant of God, and I may declare I am one of the Hindu, uh, I am one with the God Himself. Yet both are, uh, both of us are Hindus. Uh, how much is that possible? Read then that that exist, which exist in one, sages call it by various names. एकं स्वदिप्रा बहुधा वदन्ति। तो स्वामी जी कह रहे हैं कि भारतवर्ष में ही स्वामी जी बहुत बार अपने भाषण में, अपने कथा में भारतवर्ष की इन्हीं बातों को लेकर बहुत प्रशंसा की है। वे कह रहे हैं कि एक ही मतलब एक ही जगह पर दो धर्म के अलग अलग मतलब मतलब कोई डिफरेंट सेक्ट से आ रहे हैं, दो सेक्ट या धर्म से आ रहे हैं तो इस मतलब एक ऐसे मतलब लिविंग इन सच हारमोनी, बहुत ही शांति तरीके से रह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वो भगवान भी हो सकते हैं या भगवान में विश्वास रखने वाले भी हो सकते हैं। ये कैसे पॉसिबल है भारतवर्ष में? क्योंकि वही एक है कि एकं स्वदीप्रा स्वदीप्रा बहुधा वदंती, दैट भगवान एक ही है। मुनि जनों ने विभिन्न विविध नामों से ताकि सभी को समझ में आए, सभी को समझ में आए, पर परंतु ये जो आइडिया था कि भगवान सबके है और सभी भगवान के संतानों को भगवान के बारे में जानना चाहिए, जो नाम उन लोगों के लिए आ, आ, मतलब स्मरण मनन करने में सुविधा होगा, वो मुनिजनों ने उन उन नामों पर ज्यादा फोकस किया है। परंतु समय के साथ साथ यही एक बड़ा आकार ले लिया है, असल मतलब सब भूल चुके थे। वही दोहराने के लिए इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भगवान श्री रामकृष्ण, माँ शारदा देवी और जुगनायक स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था। यही बात बताने के लिए वे कह रहे हैं कि I have seen that they never stopped to think that what the mass of superstition there was in their own heads. It is uh, so still everywhere, the tremendous uh, uh, sectarianism, the low narrowness of the mind. तो कह रहे हैं भारतवर्ष में एक और है कि ये अंधविश्वास या कुसंस्कार पर बहुत मानते हैं, और स्वामी जी बार बार अपने विविध भाषण में यही कह रहे हैं कि हम लोगों को यही चीज हम लोगों को बदलना है, हम लोगों को यही जो एक मतलब यही हम लोगों को खोखला कर देना है भीतर से, हम लोगों के जितने भी शक्ति है उन सभी को नष्ट कर दे रहे हैं। स्वामी जी बार बार यही कह रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि मैं इस पृथ्वी मतलब पूरे विश्व पर बहुत जगह पर घुमा हूँ <clears throat> और मैंने ये पाया है कि इस भारतवर्ष के मतलब सभी को तामस अर्थात इनएक्टिविटी ने घेर लिया है। बाकी के जो कंट्री है उसमें वहां पर सभी एकदम स्फूर्ति से काम कर रहे हैं, पर यहाँ पर मानो सभी बॉडी एकदम पैरालाइज हो गए हैं। यही कह रहे हैं कि स्वामी जी कि हम लोगों को जो राजा का स्पिरिट है, स्वामी जी जो आ, मतलब arise awake stop not till the goal is reached, और भी कहे हैं कि arise awake be you my helpers in this work, go from village to village, बोले कि गांव से गांव जाओ, देश के एक प्रांत से दूसरे प्रांत जाओ और ये मैसेज फैला फैला कराओ। निर्भय होकर ये काम करो। जो ब्राह्मण से चंडाल तक सभी को ये बता कर आओ कि तुम लोगों के अंदर इन्फिनिट पावर है। स्वामी जी एक टर्म दिए थे हम लोगों को चिल्ड्रंस ऑफ़ इमोर्टल ब्लिस अर्थात उस परमात्मा के भगवान children of immortal bliss Swami ji कहे जी ये जो आ, आ, मतलब आ, हम लोगों के अंदर विश्वास खत्म हो चुका है। हम लोगों के अंदर से ही विश्वास खत्म हो चुका है। क्योंकि हम लोग वो गुप्त विद्या जादू विद्या इस पर बहुत भरोसा कर चुके थे। हमारा हम लोगों के अंदर स्ट्रेंथ था और वो हम लोगों के बिलीव से आएगा। हम लोग अगर अपने पर विश्वास करें तो ही आएगा। परंतु ये विश्वास हम लोगों में उठ गया है और धीरे धीरे ये जो स्ट्रेंथ है वो भी खत्म हो चुका है। इसलिए स्वामी जी कह रहे हैं कि सबसे पहले हमें अपने में श्रद्धा आना चाहिए। अपने शक्ति पर, अपने अपने सोल पर जो इन्फिनिट सोल है, हमें ये विश्वास लाना चाहिए कि हम ही वो इन्फिनिट सोल है, हम में ही वो इन्फिनिट पावर है और हम ये पूरी पूरे, पूरी दुनिया को जीत सकते हैं। ये पहली बात, ये, यही जो बात है वो स्वामी जी कह रहे हैं कि पहले हमें ये मन में मतलब इंसर्ट करना है। बोले कि be strong and have this shraddha and everything else is bound to follow. और वो श्रद्धा कहाँ से आएगा कि हम लोगों के विश्वास आना चाहिए। हम हम faith we have to be faith in our self और वो जब तक नहीं आएगा तब तक कुछ नहीं होगा। वो कह रहे हैं कि हम इस जगत पिता अर्थात भगवान के संतानें हैं और भगवान के जो एक divine power divine power infinite divine power है, वो भी हम लोगों में थोड़ा थोड़ा करके है और वही हम लोगों को अपने विश्वास से आना, विश्वास से वो फिर से जगाना पड़ेगा। ये कह रहे हैं कि I am in yoga with the infinite life the infinite godness and infinite power इसका अर्थात क्या है कि हम जो भक्ति हम जो योग प्रैक्टिस करते हैं मतलब अर्थात भगवान का ध्यान ध्यान में हम लोग क्या करते हैं कि भगवान के साथ हम अपने मन को कनेक्ट करते हैं। भक्ति योगा क्या कहता है? एकदम भक्ति योगा के टॉप पर चले जाओ, टॉप पर चले जाइए आप सभी, तो हम देखेंगे कि भक्ति योगा अर्थात भगवान से अपने मन को कनेक्ट करना। ये शुरू में नहीं होगा, एकदम लास्ट स्टेज ऑफ़ भक्ति योगा जिसे हम कहते हैं वहीं पर होगा। तो वो कह रहे हैं कि भगवान के साथ अपने मन को जोड़ो।
तो स्वामी जी भी ये कह रहे हैं कि हम वही हमको ये विश्वास रखना है कि हम उस भगवान, उस इन्फिनिट लाइफ, इन्फिनिट पावर के साथ जुड़े हुए हैं, तो हम में भी कुछ इन्फिनिट पावर है। ऐसे हम विश्वास अर्जित करेंगे अपने में, ऐसे हम जगत मतलब चेंज कर सकते हैं। स्वामी जी का स्वामी जी का है कि हमको मुझे ऐसे क्षमताशील लड़के दे दो, हम मैं पूरे दुनिया को बदल दूँगा। तो वो यूथ, वही पावर स्वामी जी यूथ में देखे हैं। स्वामी जी कह रहे हैं कि my faith is the my faith is in the younger generation. Swami ji कह रहे हैं कि मेरा विश्वास है कि यही जो युवाएँ है, स्वामी जी युवाओं भरोसा करते थे, क्योंकि स्वामी जी बार बार कहे हैं कि युवा में वो शक्ति है जो पूरी दुनिया को में मतलब एक इनोवेटिव आइडिया है। पुरातन कालों में पुरातन जो लोग हैं वो उनके पीछे सपोर्ट कर रहे, पर जो आइडिया है वो नए में नए में है। स्वामी जी का एक बहुत सुंदर कोटेशन है, मैं मेरे स्पीच के शेष में उसी में से ही व्याख्या करना चाहूँगा। बहुत सुंदर कहे हैं स्वामी जी। हालाँकि दो दिन पहले ही जातीय युवक दिवस गए हैं, तो उसी के कंटेंट में मैं बता रहा हूँ कि स्वामी जी कहे हैं कि give up once for all this nibbling at things, take up one idea. Swami ji कह रहे हैं सब कुछ छोड़ दो, सब कुछ छोड़कर एक बस एक आइडिया लो और वही अपने जीवन में लगाओ। सपने में सोचो, ऐसे सोचो कि दिमाग, रोम रोम रोम, नर्व्स, मसल्स सब जगह पर वही छा जाए। पूरे खून में every part of your body must be aware of that idea, must be knowing with that idea. और वो कह रहे हैं कि यही एकमात्र जो सक्सेस, वही उसी का यही एकमात्र वे है। और ऐसे ही बहुत स्पिरिचुअल जायंट्स इस धरती में हम देखे हैं। ये सुंदर कोटेशन स्वामी जी कह रहे हैं और ये, ये भी कह रहे हैं कि हम लोगों में विश्वास की बहुत कमी है, वो विश्वास हमें पहले अर्जित करना होगा। सिर्फ अपने पैर पर मतलब मतलब ये सोच कर ही हम लोग बैठे रहे तो वो कुछ नहीं होगा। धीरे धीरे स्वामी जी बढ़ रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले हम लोगों को सोचना पड़ेगा, फिर हम लोगों को ये देखना पड़ेगा कि हम लोगों को विश्वास की कमी है, तो वो विश्वास लाना पड़ेगा। वो कह रहे हैं कि हम लोगों में एक असीम शक्ति है, बट सदियों से ब्रिटिश के टाइम से ही स्वामी जी कह रहे हैं कि वो इतना दबा चुके थे कि हम लोगों में जो ये क्षमता मतलब बार बार हार के सामना करने से क्या होता है कि हम लोगों में डिमोटिवेशन आ जाता है। और ये कहते हैं हम I am nothing I am nothing ऐसे करके करते हम शक्तिहीन बन जाते हैं। और सिर्फ़ आप नहीं, स्वामी जी कह रहे हैं not you alone whole race have become so तो वही स्वामी जी कह रहे हैं कि हम लोगों में वो लेजीनेस मीननेस हिपोक्रेसी ये हम लोगों के पूरे कंट्री में एकदम छा चुका है। एवरी पार्ट तो वही स्वामी स्वामी जी कह रहे हैं कि हम लोगों को उठना पड़ेगा। हम लोगों को जागना पड़ेगा। जागना इन that sense that आज हम जागे, सुबह उठे और स्वामी जी का ध्यान किया, फिर सो गए। वो जागना नहीं है। जागना मतलब अंदर से जागना है। हम लोगों को अंदर से अवेकन होना है। हम लोगों को from my heart from my inside हम लोगों को तैयार होना है। वो युद्ध जो स्वामी जी ऐलान कर चुके थे बहुत वर्ष पहले, उस युद्ध में भाग लेने के लिए, इस दुनिया को बदलने के लिए, इस मतलब जाति के मतभेद को बदलने के लिए, जो युद्ध स्वामी जी ने बहुत वर्षों पहले भगवान श्री रामकृष्ण के वो आशीर्वाद से शुरू किया था, वो युद्ध में हम लोगों को भाग लेना होगा। स्वामी जी बार बार यही कह रहे हैं कि हम लोगों को अपने मन, अपने अपने पैर पर खड़ा होना पड़ेगा। स्वामी ब्रह्मानंद जी महाराज कह रहे हैं, इसमें कुछ ऐड ऐड करके और भी ठा, ठाकुर के लीला परिषद ने भी ये कहा है कि भगवान और खुद पर भगवान पर विश्वास रखकर, खुद के मन पर विश्वास रखकर, मन पर विश्वास रखना और भगवान पर विश्वास रखना दोनों समान है, क्योंकि मन में ही भगवान विराजते हैं। तो हम अगर मन या भगवान पर विश्वास रखे और खुद के पैर पर खड़े खड़े हो सके तो ही हम और धर्म पथ में आगे बढ़ सकेंगे। जो भी हम कार्य करें, सिर्फ़ धर्म पथ में आगे बढ़ना नहीं, हम जो भी कार्य देखें सभी में हम लोगों के मन को पहले मतलब ये आश्वासन रहना चाहिए कि हाँ मैं यह कार्य कर सकता हूँ, मुझमें यह क्षमता है कि मैं इस कार्य को एकदम सरलता सरलता से निभा सकूँ। तो वही स्वामी जी कह रहे हैं कि वही एक थॉट हम लोगों के दिमाग में रहना। फिर भगवान पर भगवान के मतलब संबल से खड़ा होना चाहिए, क्योंकि वही एक शक्ति का स्रोत है। ठाकुर ने कहा है कि আমাকে শক্তি ভাববি, मुझको शक्ति समझना। तो वही स्वामी जी कह रहे हैं कि और भी लीला पार्षद कह रहे हैं कि भगवान पर निर्भर होकर हमको और भी आगे जाना है। अंत में स्वामी जी के ये स्वामी जी का जीवन और वाणी है तो अंत में दो तीन वाणी का स्मरण करके हम, मैं अपना वक्तव्य यही समाप्त करूँगा। धर्म के बारे में स्वामी जी ने कहा है कि मैं पहले बंगाली में ही है तो हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ। ধর্ম তোমায় ধর্ম তোমায় নতুন কিছু দেয় না, কেবল প্রতিবন্ধগুলি সরিয়ে তোমার নিজের স্বরূপ দেখতে দেয়। स्वामी जी कह रहे हैं कि जो धर्म है आप तो, आ, सभी को नया कुछ नहीं दे रहा है, केवल जो प्रतिबंध जो जो ऑब्स्ट्रक्शन था उन लोगों को हटाकर एक्चुअल जो हम लोगों का स्वरूप है वो हम लोगों को दिखा रहा है। स्वामी जी कह रहे हैं कि পাওয়ার চেষ্টা করো না, কিছু এড়ি কিছু এড়াবার চেষ্টা করো না, যা কিছু আছে গ্রহণ করো। কখনো কিছুই বিচলিত না হইয়া মুক্তি বা স্বাধীনতা, কোনো কিছুতেই বিচলিত না হইয়া মুক্তি বা হোক বা স্বাধীনতা, কেবল সহ্য করে গেলে হবে না, একেবারে অনাসক্ত হও। स्वामी जी कह रहे हैं कि ये हम लोगों को किसी भी बात पर बैठ जाना नहीं है, हर वक्त हम लोगों को आगे बढ़ने का, आगे बढ़ने, आगे बढ़ते रहना चाहिए और जीवन में हम लोगों को हार मानना भी नहीं चाहिए। और अंतिम में वो कह रहा है कि অসত্য থেকে সাবধান হও, সত্যকে অবলম্বন করো, জয় আমাদেরই হবেই, হয়তো ধীর গতিতে কিন্তু নিশ্চিত। वो कह रहा है कि जो असत्य है उन पर हमें विश्वास नहीं करना है, जो कुसंस्कार है उससे हमें दूर रहना है, जो सत्य है उसको ही हमको पकड़ कर चलना है, क्यों क्योंकि अंत में सत्य का ही जीत होता है। बीच में अगर अधर्म जीत जाए, बीच में अगर असत्य जीत जाए, तो इससे स्वामी जी कह रहे हैं कि हमें दुर्बल नहीं होना है। स्वाधीनता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, हम स्वाधीन होकर रहेंगे, हम स्वाधीन चिंता भी करेंगे, पर अगर बीच में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए तो वो धर्म के पास में हम जाएँगे, वो ऑब्स्ट्रक्शन हमको क्लियरली दिखेगा कि क्या है क्या नहीं है। सभी सभी वाक्य हम देखते हैं कि इंटरलिंक है जो स्वामी जी कहे गए हैं। आज उनके इस जन्म तिथि के शुभ दिन पर उनके वाणी को लेकर हम चर्चा किए। मैं चर्चा स्वामी जी के चरण में ये प्रणति अर्पण करूँगा, सबके ओर से ये प्रार्थना करूँगा कि सब स्वामी जी के इस सुंदर मार्ग पर चलते रहे और चलने की क्षमता दे। ठाकुर श्री राम कृष्ण से ये मैं प्रार्थना करूँगा।
और इस दुनिया जैसा स्वामी जी चाहे है, स्वामी जी का जैसा मतलब कल्पना था इस दुनिया ऐसा होगा, वही पूर्ण होए, वैसा प्रार्थना करेंगे। ओम तं देशिकेन्द्रं परमं पवित्रं विश्वस्य पालं मधुरं यतीन्द्रं हिताय नृणां नरमूर्तिमन्तं विवेकानन्दमहं तमहं नमामि। नमस्कार।